सुहाना को हैरानी में देखकर युवराज हंसते हुए कहता है, क्या तुम्हें मैं बेवकूफ़ नजर आ रहा हूँ जो इतनी कीमती अंगूठी नंदनी को दूंगा जो मेरी जूती के बराबर भी नहीं आती है? यह अंगूठी तो मैंने सिर्फ तुम्हारे लिए बनवाई थी और इस पर अधिकार भी तुम्हारा है। पूर्ण विराम। ये कहकर युवराज ने सुहाना का हाथ पकड़ के धीरे से अपने हाथों में रखी अंगूठी उसे पहनाई और फिर नीचे झुककर उसके हाथों पर हल्का सा किस किया। सुहाना ये सब देखकर बहुत इमोशनल हो चुकी थी। उसे समझ नहीं आ रहा था वह किस तरह से रिएक्ट करें। वह कैसे युवराज से नफरत करने लगी थी यह सोचकर उसे अब खुद पर गुस्सा आ रहा था। उसने आखिर क्यों युवराज से नफरत की? वहीं युवराज सुहाना के बदलते एक्सप्रेशन को देख रहा था। उसने देखा कैसे सुहाना गुस्से को दबा रही है तो वो मुस्कुराते हुए कहता है, अपने गुस्से को दबाना बंद करो। तुम्हारी जगह अगर मैं होता ना तो मैं भी यही करता जो तुमने किया है। जाहिर सी बात है, बिना कुछ जाने हम उस पर ही यकीन करेंगे जो हमें सामने दिखाई दे रहा है। जैसे कि तुम्हें याद होगा किस तरह से मैं तुम्हारी बातों पर पहले यकीन नहीं करता था जब तुम नंदिनी को मेरे खिलाफ करने आई थी, लेकिन जिस दिन तुमने मुझे सबूत दिखाए उस दिन जाकर मुझे यकीन हुआ, इसलिए मैं तुम्हारे जज्बातों को भी समझता हूँ। पूर्ण विराम। युवराज की बातों को सुनकर सुहाना ने तुरंत उसे गले लगा लिया। युवराज ने जब ये देखा तो उसने भी उसको अपने गले लगा लिया। थोड़ी देर तक गले लगे रहने के बाद सुहाना को कुछ याद आया। वह तुरंत युवराज से दूर होकर कहती है, वह सब तो ठीक है, लेकिन वह डाइवोर्स पेपर मैंने उस पर साइन कर दिया है। इसका मतलब तो यही हुआ ना कि हम दोनों का तलाक हो चुका है। पूर्ण विराम। सुहाना की बातों को सुनकर युवराज मुस्कुरा कर कहता है, हाँ तुमने साइन तो कर दिया था, इसका मतलब तो यही हुआ ना कि अब हमारा तलाक हो चुका है। लेकिन अगर मैं ऐसा कहूँ कि अगर हमारा तलाक नहीं हुआ है तो तुम क्या कहोगी? आई I mean mean, क्या मुझे अपना पति मानकर मुझसे प्यार करोगी? पूर्ण विराम। युवराज की बातों को सुनकर सुहाना शैतान भरी नजरों से उसे देखते हुए कहती हैं, आप प्यार करने की बात कर रहे हो, मैं तो आपको खा जाऊंगी। लेकिन सबसे पहले मुझे ये बताए वह डाइवोर्स पेपर का क्या नाटक था। पूर्ण विराम। सुहाना की बातों को सुनकर युवराज बेड पर बैठते हुए कहता है, डाइवोर्स पेपर तो असली थे। तुम्हें याद होगा जब मैं डाइवोर्स पेपर तुम्हारे पास लेकर आया था तब उस पर मेरे सिग्नेचर थे, लेकिन तुमने उस समय साइन नहीं किया था।
सगाई से पहले जब तुम मुझे डाइवोर्स पेपर देकर गई थी, तब मैंने वह पेपर अपने असिस्टेंट को दे दिया, जिसके बाद मैंने उसे कहा कि डाइवोर्स पेपर को ऑफिस में संभाल कर रखने को। जैसे ही सारा किस्सा खत्म हो जाएगा, हम उस पेपर को जला देंगे, ताकि हमें अलग करने के लिए कोई भी पेपर सामने न आए। पूर्ण विराम। युवराज की बात सुनते ही सुहाना हैरानी से कहती हैं, इसका मतलब वो डाइवोर्स पेपर असली थे। मेरा मतलब जब मैं सिग्नेचर कर रही थी तो ऐसा लग रहा था जैसे वह नकली हो। पर कोई बात नहीं, हम जल्द से जल्द इन सारे प्रॉब्लम को सॉल्व करके एक दूसरे से दोबारा शादी करेंगे। पूर्ण विराम। सुहाना की बातों को सुनकर युवराज ने उसे अपने पास बुलाया, जिस पर सुहाना मुस्कुराते हुए युवराज के पास गई और उसकी गोद में जाकर बैठ गई। युवराज सुहाना को देखकर मुस्कुरा कर कहता है, मैं तो सोच रहा हूँ कि मंडप भी तैयार है, दुल्हन भी तैयार है, चलो हम दोनों इसी समय शादी कर ले। पूर्ण विराम। युवराज की बातों को सुनकर सुहाना उसको कंधे पर मारते हुए कहती है, मंडप नहीं है तैयार, दुल्हन है सिर्फ तैयार, तो कैसे होगी दोबारा शादी बताओ मेरे यार। मैं खुद आपसे दोबारा शादी करना चाहती हूँ, लेकिन अब मैंने फैसला लिया है कि मुझे अपने पापा के सारे कातिलों को सबक सिखाना है। मैंने अपनी मॉम को जेल तो भेज दिया है, अब मिस्टर मेहरा और उसकी इकलौती बेटी बची हुई है। पूर्ण विराम। सुहाना की बातों को सुनकर युवराज कंफ्यूज होकर कहता है, इकलौती बेटी, लेकिन नंदनी की तो एक बहन है ना जिसका नाम निशा है, तो फिर नंदनी इकलौती बेटी कैसे हुई? पूर्ण विराम। युवराज की बातों को सुनकर सुहाना गहरी सांस लेकर कहती है, क्योंकि निशा और नंदिनी अपनी बहन नहीं है, बल्कि नंदिनी के पापा ने निशा को गोद लिया है और यह बात मुझे काफ़ी समय पहले पता चल चुकी थी। मुझे इन सब से कोई मतलब नहीं था तो मैंने इतना ध्यान नहीं दिया। पूर्ण विराम। सुहाना की बातों को सुनकर युवराज हैरानी से कहता है, क्या मतलब है तुम्हारा, निशा नंदिनी की अपनी बहन नहीं है, लेकिन दोनों को तो देखकर ऐसा लगता है जैसे दोनों अपनी सगी बहन हो। पूर्ण विराम। युवराज की बातों को सुनकर सुहाना उसकी गोद से उठते हुए कहती है, आपको इसलिए ऐसा लगता है क्योंकि वह दोनों एक ही थाली की चट्टी बट्टी है, दोनों का दिमाग एक जैसा ही है, दोनों सिर्फ इंसानों को पाना चाहती है। जिस तरह से नंदनी आपको पाने के लिए पीछे पड़ी है, इस तरह निशा भी अपने बॉयफ्रेंड को पाने के लिए उसके पीछे पड़ी है। शायद आपको पता नहीं होगा, लेकिन मैं आपको बताना चाहती हूँ, निशा स्कूल समय से किसी से प्यार करती है और वह जिससे प्यार करती है वह लड़का अपनी दोस्त से प्यार करता है और वह दोनों एक दूसरे के साथ रहते भी हैं। ये सब देखकर निशा को बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। उस बीच में निशा ने कई बार उस लड़की को मारने की कोशिश की है, लेकिन उस लड़की की किस्मत अच्छी है जो वह बार बार बच जाती है।
अब निशा तो रहती नहीं है। जिस तरह से नंदिनी खुद को शांत नहीं करती है वैसे उसकी बहन भी है। मुझे निशा से कोई मतलब नहीं है, उसे जिसके साथ जो करना है वह करें। मुझे सिर्फ नंदिनी से मतलब है क्योंकि वह मेरे रास्ते में आई है और जो भी मेरे रास्ते में आएगा उसे मैं हटाती जाऊंगी। पूर्ण विराम। सुहाना की बातों को सुनकर युवराज बेड से उठकर उसके पास आया और फिर उसको पीछे से गले लगाकर कहने लगा, मैं भी इस समय तुम्हारे साथ हूँ। पहले मैं तुम्हारे साथ नहीं था जिस वजह से तुम्हें सब कुछ अकेले करना पड़ रहा था, लेकिन इस बार मैं हर सुख दुख में तुम्हारे साथ रहूंगा। पूर्ण विराम। युवराज की बातों को सुनकर सुहाना के चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई। उसने पीछे मुड़कर युवराज को गले लगा लिया। वहीं युवराज ने भी मुस्कुराते हुए सुहाना को गले लगा लिया। अगले दिन सुबह के पाँच बजे बजे रहे थे। राजा अंगड़ाया लेते हुए किचन में जा रहा था। जैसे ही वह किचन में गया उसकी नज़र सुहाना और युवराज पर चली गई। उन दोनों को एक साथ किचन में देखकर राजा को ऐसा लगा जैसे वो कोई सपना देख रहा हो, जिस वजह से वह बार बार अपनी आंखों को सहलाने की कोशिश कर रहा था। राजा कभी कभार तो खुद को चिमटी भी काट रहा था। पाँच मिनट तक खुद को हट करने के बाद उसे यकीन हुआ कि वह अपने सामने सुहाना और युवराज को मुस्कुराते हुए देख रहा है तो वह तुरंत भागकर किचन में गया। सुहाना इस समय युवराज के साथ मिलकर नाश्ता बना रही थी, लेकिन जैसे ही उसकी नज़र राजा पर गई वह अपनी आंखें छोटी करके कहने लगी, तुम इस समय यहाँ क्या कर रहे हो? पूर्ण विराम। सुहाना की बातों को सुनकर राजा हैरानी से कहता है, मैडम मैं यहाँ क्या कर रहा हूँ वह छोड़िए, आप मुझे ये बताइए कि आपके साथ युवराज सर क्या कर रहे हैं। कल तक तो आप इनसे नफरत कर रही थी, उन्होंने आपको धोखा दिया, आप इतनी जल्दी भूल गई। पूर्ण विराम। राजा की बातों को सुनकर सुहाना ने मुस्कुराते हुए युवराज को देखा और फिर अपना हाथ आगे बढ़कर युवराज के कंधों पर रखकर उसे गले लगा लिया। वहीं राजा की नज़र इसी बीच में सुहाना के हाथों में पहनी अंगूठी पर गई, जिसे देखकर वह हैरानी से कहता है, आपकी सगाई कब हो गई? आपके हाथ में अंगूठी कहाँ से आ गई? पूर्ण विराम। राजा के ढेर सारे सवाल से परेशान सुहाना गहरी सांस लेकर कहती है, मैं तुम सभी को आराम से एक साथ सब कुछ बताऊंगी। फिलहाल के लिए तुम सभी को थोड़ी देर में डाइनिंग टेबल पर आ जाने के लिए इन्फॉर्म कर दो, क्योंकि मुझे तुम सभी से एक बात डिस्कस करनी है। पूर्ण विराम। सुहाना की बातों को सुनकर राजा समझ चुका था जरूर कोई बहुत बड़ी बात है, इसलिए सुहाना सिर्फ उसे नहीं बताना चाहती है। जिसके बाद वह चुपचाप वहां से चला गया और सभी को सुहाना की बताई हुई बात को बताने लगा। कुछ समय बाद डाइनिंग टेबल पर सभी बैठे हुए थे। सुहाना ने अब तक सभी को सब कुछ बता दिया था, जिसको सुनने के बाद गौरव युवराज को देखकर कहता है, इसका मतलब आप बस नाटक कर रहे थे। अगर ऐसा ही था तो आप हम में से किसी को बता देते हैं ताकि हमें आपसे नफरत नहीं होती। देखिए युवराज सर, वैसे तो हम आपसे नफरत नहीं करना चाहते हैं, न ही हमें आपसे कोई प्रॉब्लम है, लेकिन जब भी कोई हमारी मैडम को नुकसान पहुंचाता है तो हम उसे नहीं छोड़ते हैं। मैडम आपसे प्यार करती थी इसलिए हमारे हाथ बंधे हुए थे। अगर आपकी जगह कोई और होता तो हम इस समय उस पर गोली चला देते। पूर्ण विराम। गौरव की बातों को सुनकर युवराज सुहाना को देखते हुए कहता है, तुमने अपने पार्टनर को बहुत अच्छे से ट्रेन करके रखा है, तभी तो तुम्हारे लिए कुछ ज़्यादा ही पजेसिव है। वैसे सच कहूँ तो मैं तुम सबको बताना चाहता था, लेकिन मेरे पास इतने सबूत नहीं थे और मेरे पास इतना समय भी नहीं था कि मैं एक एक करके सबको सब कुछ बताने बैठता। मुझे लगा सुहाना बहुत स्ट्रॉन्ग है, ये सब देखने के बाद वह मुझ पर गुस्सा करेगी, मुझसे नफरत करेगी और चली जाएगी। मुझे बिल्कुल भी अंदाजा नहीं था कि यह सब देखकर वह बेहोश हो जाएगी, कमज़ोर पड़ जाएगी। अगर एंगेजमेंट वाले दिन वह बेहोश नहीं होती तो मैं शायद घर आकर इसे सच्चाई नहीं बताता। पूर्ण विराम। युवराज की बातों को सुनकर सुहाना अपनी आंखें छोटी करके कहती है, मैं कमज़ोर नहीं हूँ, आपको किसी और का होता हुआ मुझसे देखा नहीं गया। मेरा पहला प्यार किसी और का हो रहा था, यह मैं कैसे बर्दाश्त कर सकती हूँ। इसीलिए मेरा दिमाग घूम रहा था और वैसे भी अच्छा ही हुआ ना मैं बेहोश हुई और आप मुझे यहाँ सच्चाई बताने आए। पूर्ण विराम। सुहाना की बातों को सुनकर युवराज मुस्कुरा कर कहता है, हाँ ये बात तो है, लेकिन तुम जानती नहीं हो जिस समय तुम बेहोश हुई थी उस समय कैसे मेरी जान निकलती जा रही थी। कोई भी मुझे तुम्हारे पास जाने नहीं दे रहा था। मेरा अपना खुद का भाई अनिकेत मुझसे नफरत करने लगा है। वो तो इतना कह चुका है कि मैं दोबारा तुम्हारे करीब ना जाऊं, वरना वह बर्दाश्त नहीं करेगा। मुझे तो एक बात समझ नहीं आता है, आखिर तुमने मेरे परिवार को ऐसा क्या खिला दिया है कि वह सिर्फ तुम्हारे बारे में सोचते हैं। मैं अपने भाई का बड़ा भाई हूँ, अपने दादी का पोता हूँ, उसके बावजूद भी वह दोनों से तुम्हारा ही गुणगान करते हैं। पूर्ण विराम। युवराज की बातों को सुनकर सुहाना मुस्कुरा कर कहती है, वह ऐसा है ना, मुझे बहुत अच्छे से जादू करना आता है। मैं किसी को भी अपने प्यार में गिरा सकती हूँ, जैसा कि आप खुद को देख लीजिए। कहाँ आप मुझे पसंद नहीं करते थे, कहाँ मुझे घर से निकालने के बारे में सोचते थे और कहाँ खुद चोर की तरह मेरे घर में घुस रहे थे।
मैं बहुत खुशनसीब हूँ कि मुझे आपके जैसा पति, अनिकेत जैसा बड़ा भाई और आपकी दादी माँ मिली है। मैंने आज तक परिवार का प्यार नहीं देखा है, लेकिन आपके घर में रहकर मुझे परिवार के प्यार का महत्व पता चला है। पूर्ण विराम। ये कहकर सुहाना युवराज को देखकर मुस्कुराई। सुहाना की बातों को सुनकर युवराज भी मुस्कुरा रहा था। वही वहां बैठे सभी लोग ये देखकर मुंह बना चुके थे क्योंकि युवराज और सुहाना ऐसी बात कर रहे थे जैसे वह दोनों अभी अभी रिलेशनशिप में आए हो। राजू ये सब देखकर बोर हो चुका था, जिस वजह से वह अपना नाश्ता करते हुए ही कहता है, अगर लैला मजनू का रोमांस हो गया हो तो क्या अब हम ये डिस्कस करें कि हमें आगे करना क्या है। पूर्ण विराम। राजू के टोकने पर सुहाना की नजरें युवराज से हटकर सभी लोगों पर चली गई। वो सब उन लोगों को देखकर मुस्कुरा रहे थे जिसे देखकर सुहाना एक कुर्सी पर बैठते हुए कहती है, मुझे तुम सबकी मदद चाहिए। पूर्ण विराम। सुहाना की बातों को सुनकर गौरव अपनी आंखें छोटी करके कहता है, लेकिन मैडम इस समय आप ऐसा क्या करना चाहती हैं? पूर्ण विराम। गौरव की बातों को सुनकर सुहाना उसे देखकर कहती है, मुझे तुम लोगों की मदद इसलिए चाहिए क्योंकि मिस्टर मेहरा की सारी डिटेल्स मुझे चाहिए और ऐसे में तुम सब अपना अपना काम करके मिस्टर मेहरा की डिटेल्स निकलवा सकते हो। जैसे कि कुणाल उनके लैपटॉप को हैक कर सकता है, बाकी तुम सब उनके कंपनी में जाकर उनके यहाँ काम करने वाले कर्मी की बातों को समझ सकते हो। मेरे कहने का मतलब है जैसे मिस्टर मेहरा की कंपनी है, जिस तरह के इंसान वहाँ है वैसे ही उनके काम करने वाले कर्मी भी होंगे, क्योंकि कहते हैं ना मालिक जो काम करता है वह बात उनके वर्कर को पता रहती है, इसलिए तुम्हें उनके कंपनी में जाकर यह सारी चीज़ पता करनी है। पूर्ण विराम। सुहाना की बातों को सुनकर गौरव मुस्कुरा कर कहता है, ओके मैडम, अगर ऐसी बात है तो फिर आप बेफिक्र हो जाइए क्योंकि यह काम तो मैं बड़ी आसानी से कर सकता हूं और बाकी का काम कुणाल कर लेगा। अगर आप कहें तो क्या मिस्टर मेहरा के बैंक डिटेल्स भी निकलवा दूं, क्योंकि उसके जरिए भी आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा। पूर्ण विराम। गौरव की बातों को सुनकर सुहाना मुस्कुराते हुए कहती है, तुम बहुत स्मार्ट हो, इसलिए तो मैं तुम्हें हर जगह अपने साथ रखती हूँ। वैसे तुम्हारा आइडिया बहुत अच्छा है, तुम ऐसा करवा सकते हो। कुणाल से कह देना सारी डिटेल्स को इकट्ठा करें और एक बात का ध्यान रखना, इन सब के बारे में हम सब के अलावा किसी को पता नहीं चलना चाहिए क्योंकि दीवारों के भी कान होते हैं। पूर्ण विराम। सुहाना की बातों को सुनकर युवराज उसे देखकर कहता है, वो सब तो ठीक है, लेकिन तुम्हें अब मेरे घर चलना होगा। जिस तरह से नंदिनी को लगता है तुम घर में नहीं हो तो वह बड़ी आसानी से अपना काम कर सकती है, तो शायद तुम जब घर में आओगी तो वह डरते डरते अपना काम करेगी। उसे तुम्हारा डर रहेगा तो वह अपना काम जल्दी नहीं कर पाएगी और ऐसे में हम उसे बड़ी आसानी से पकड़ सकते हैं।
पूर्ण विराम। युवराज की बातों को सुनकर सुहाना मुस्कुरा कर कहती है, उसकी फिक्र मत कीजिए, आप फिलहाल के लिए अपने घर निकलिए, थोड़ी देर में मैं आपके घर में आ जाऊंगी। पूर्ण विराम। सुहाना की बातों को सुनकर युवराज डाइनिंग टेबल से उठा और फिर सुहाना के गालों पर किस करके मुस्कुराते हुए कहने लगा, ठीक है, मैं फिलहाल तो घर जा रहा हूँ, लेकिन तुम्हारा सरप्राइज का इंतजार करूँगा। पूर्ण विराम। ये कहकर युवराज मुस्कुराकर वहां से चला गया। युवराज को जाते हुए देखकर सौरभ सुहाना को देखते हुए कहता है, मैडम हमें तो अभी भी यकीन नहीं हो रहा है कि युवराज सर आपके साथ हैं, मतलब उन्होंने किस तरह से ड्रामा किया वह सब जानकर तो मुझे बहुत हंसी आई। जिस तरह से उन्होंने बताया कि कैसे नंदिनी को सगाई वाले दिन नकली अंगूठी पहनाई गई है। पूर्ण विराम। सौरभ की बातों को सुनकर दीपशिखा हंसते हुए कहती है, हाँ वह भी मैडम की नकली अंगूठी जिसका रंग भी चला गया था। नंदिनी सच में बहुत बड़ी बेवकूफ़ है, उसे डायमंड और नकली अंगूठी में अंतर करना बिल्कुल भी नहीं आता है, इसलिए तो उसे अब तक पता भी नहीं चला है कि उसने जो अंगूठी पहना है वह अंगूठी नकली है। पूर्ण विराम। दीपशिखा और सौरभ की बातों को सुनकर सुहाना कुर्सी से उठते हुए कहती है, तुम दोनों की अगर बात खत्म हो गई है तो तुम दोनों भी अपने काम पर लग जाओ, क्योंकि हमारे दुश्मन ने अभी भी हमारे ऊपर नज़र बनाकर रखी है। तुम लोग शायद भूल चुके होंगे, लेकिन मुझे याद है जिस दिन गौरव और मैं बाहर गए थे उस दिन वहां पर हम पर हमला हुआ था और हमें अब तक पता नहीं चला है कि हमारे ऊपर हमला किसने किया था। पूर्ण विराम। ये कहकर सुहाना गौरव को देखकर कहती है, गौरव तुम और सौरभ तो मेरे साथ थे, राजा राजू भी उस टाइम आ चुके थे, लेकिन मैं चाहती हूँ कि तुम इस पर छानबीन करवाओ। फिलहाल सभी लोग यहाँ का काम देख लेंगे, तुम इस पर भी छानबीन करना, लेकिन पहले नंदिनी के पापा के ऑफिस जाकर अपना काम करो। जैसे ही काम पूरा हो जाएगा मुझे फ़ोन करके इन्फॉर्म कर देना। पूर्ण विराम। ये कहकर सुहाना चुपचाप वहां से चली गई। इधर गोयल मेंशन, सभी लोग डाइनिंग टेबल पर बैठकर नाश्ता कर रहे थे। तभी गायत्री गोयल नंदनी को देखते हुए कहती है, युवराज अभी तक नहीं आया है, क्या उसे नाश्ता नहीं करना है या फिर वो जल्दी ऑफिस चला गया? पूर्ण विराम। गायत्री गोयल की बातों को सुनकर नंदिनी उन्हें देखकर कहती है, पता नहीं आंटी, लेकिन जब मैं युवराज के कमरे में गई थी तो वह अपने कमरे में मौजूद नहीं था। मुझे लगता है वह अपने कंपनी चला गया है। पूर्ण विराम। नंदनी की बातों को सुनकर गायत्री गोयल की नज़र अनिकेत पर चली गई जो चुपचाप अपना नाश्ता कर रहा था। अभी भी अनिकेत को गुस्से में देखकर गायत्री गोयल गहरी सांस लेकर कहती है, तुम्हें तो पता ही होगा। क्या युवराज ऑफिस गया है? पूर्ण विराम। अपनी माँ की बातों को सुनकर अनिकेत अपना खाना आधा अधूरा छोड़कर कुर्सी से उठते हुए कहता है, मुझे नहीं पता, आप खुद क्यों नहीं पूछ लेती हैं? वैसे भी आप तीनों तो एक ही झुंड में मौजूद है, तो आइंदा से मुझसे मत पूछिएगा कि कौन कहाँ गया है। पूर्ण विराम। ये कहकर अनिकेत चुपचाप घर से बाहर निकल गया। अनिकेत घर से बाहर निकला ही था कि तभी दरवाजे से युवराज घर के अंदर आया। उसने अनिकेत को गुस्से में जाते हुए देखा तो वह उसका हाथ पकड़कर उसे रोकते हुए कहता है, इतना भी गुस्सा ठीक नहीं है, थोड़ा समय दो, तुम्हें सब कुछ बहुत जल्दी पता चल जाएगा। पूर्ण विराम। युवराज की बातों को सुनकर अनिकेत मुंह बनाकर कहता है, मैं अब आपके झांसे में नहीं आऊंगा। आपने पहले भी इसी तरह से मुझे धोखा दिया है। भाभी से सगाई करने का कहकर आपने नंदिनी से सगाई कर ली है, तो अब आप कुछ भी बोलिए मुझे आपकी बातों पर यकीन नहीं होगा। पूर्ण विराम। अनिकेत की बातों को सुनकर युवराज मुस्कुरा कर कहता है, बस आखिरी बार मुझ पर यकीन कर लो, फिर अगर मैंने तुम्हें धोखा दिया तो कभी भी मुझ पर यकीन नहीं करना और ना ही कभी भी मैं तुम्हें फोर्स करूंगा। इसलिए आज तुम ऑफिस नहीं जाओगे। इनफैक्ट आज मैं भी ऑफिस नहीं जाऊंगा क्योंकि आज घर में सभी को बहुत बड़ा सरप्राइज मिलने वाला है। पूर्ण विराम। युवराज की बातों को सुनकर अनिकेत अपनी आंखें छोटी करके कहता है, आपके कहने का मतलब क्या है? क्या आप फिर से कुछ करने वाले हैं? देखिए भाई, अगर वापस से भाभी को किसी चीज़ की तकलीफ हुई तो मैं आपको बिल्कुल भी माफ़ नहीं करूंगा, क्योंकि आप जानते हैं मैं भाभी से कितना प्यार करता हूँ। वह मेरे लिए माँ के समान है। पूर्ण विराम। अनिकेत की बातों को सुनकर युवराज मुस्कुरा कर कहता है, इसलिए तो कह रहा हूँ थोड़ा सब्र करो, तुम्हें खुद पता चल जाएगा कि क्या होने वाला है। लेकिन तुम फिक्र मत करो, ये सरप्राइज मैं नहीं देने वाला हूँ बल्कि कोई और देने वाला है। पूर्ण विराम। ये कहकर युवराज अनिकेत का हाथ पकड़ के घर के अंदर चला गया। जैसे ही सभी घर वालों ने युवराज को देखा तो नंदिनी भागकर युवराज के पास आकर उसके हाथों को पकड़ के कहती है, तुम कहाँ चले गए थे युवराज? तुम्हें पता है मैं सुबह सुबह तुम्हें कितना ढूंढ रही थी। तुम कहीं जाते हो तो बताकर क्यों नहीं जाते हो? घर में किसी को भी पता नहीं था कि तुम कहाँ हो। पूर्ण विराम। नंदिनी की बातों को सुनकर और उसके हाथों को अपने हाथ में देखकर युवराज फिकी हंसी हंसते हुए कहता है, तुम्हें मेरी फिक्र नहीं करनी चाहिए, तुम्हें अपना ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि कुछ दिन बाद तो हमारी शादी होने वाली है न, और ऐसे में तुम्हारे चेहरे पर परेशानी अच्छी नहीं लगेगी। और रही बात मेरा, तो मैं ऑफिस के काम से बाहर गया था, मेरा काम हो गया तो मैं आ गया, और वैसे भी अब ना तो मैं ऑफिस जाने वाला हूँ और न ही अनिकेत, क्योंकि आज ऑफिस मैंने हाफ में ही बंद करवा दी। पूर्ण विराम। युवराज की बातों को सुनकर नंदिनी कंफ्यूज होकर कहती है, लेकिन तुमने ऐसा क्यों किया है? मेरा मतलब तुम जल्दी अपनी कंपनी बंद नहीं करते हो न, और ऊपर से आज तुमने इतनी जल्दी ऑफिस बंद करवा दी। पूर्ण विराम। नंदनी की बातों को सुनकर युवराज के चेहरे पर शैतान भरी मुस्कुराहट नजर आने लगी। वह आगे बढ़कर नंदिनी के गालों पर अपना हाथ रखकर मुस्कुरा कर कहता है, तुम बोल रही हो हमारी शादी होने वाली है युवराज गोयल और नंदिनी मेहरा की, और ऐसे में हम शादी के टाइम पर काम कैसे कर सकते हैं? हमें तो शॉपिंग करनी चाहिए, मस्ती करनी चाहिए, पार्टी करनी चाहिए। इसलिए मैंने सोचा कि आज मैं तुम्हें शॉपिंग पर ले जाऊंगा। वह क्या है ना, मैं चाहता हूं कि तुम अपनी शादी में मेरी पसंद की कपड़े पहनो, इसलिए मैंने आज खुद को फ्री छोड़ दिया है। आज शाम हम सब बाहर जाएंगे। पूर्ण विराम। युवराज की बातों को सुनकर नंदिनी की आंखें चमक उठी। वहीं अनिकेत युवराज की बातों को सुनकर गुस्सा में मुट्ठी बंद किए जा रहा था। उसे लगा था कि कोई अच्छा सरप्राइज मिलेगा, लेकिन उसे क्या पता था कि युवराज बाहर ले जाएगा, यही एक सरप्राइज होगा। वहीं कौशल्या गोयल युवराज के बदलते एक्सप्रेशन को देख रही थी। वो ये देख पा रही थी कैसे युवराज नंदिनी से बात करते हुए गुस्से में अपनी मुट्ठी भी बंद कर रहा है और किस तरह से वह अपने चेहरे पर नकली मुस्कान लिए बस उसे देख रहा है। ये सब देखकर कौशल्या गोयल अनिकेत को अपने पास आने का इशारा करती है। कौशल्या गोयल के इशारे को देखकर अनिकेत उनके पास आया तो कौशल्या गोयल धीरे से उसके कानों में कहती है, तुम्हें युवराज कुछ बदला नजर नहीं आ रहा है। मतलब उसने आज तक कभी भी अपने ऑफिस को छोड़कर बाहरी काम को आगे नहीं बढ़ाया है और ऐसे में उसने नंदिनी के साथ शॉपिंग जाने के लिए ऑफिस बंद कर दिया। तुम्हें याद है ना जब पहली बार नंदिनी और युवराज की शादी हो रही थी तो कैसे युवराज शादी एक दिन में ख़त्म करना चाहता था, क्योंकि वह अपने ऑफिस को छोड़ना नहीं चाहता था और आज वह ऑफिस को बंद करके यहाँ आया हुआ है। ऐसे में मुझे बहुत बड़ी गड़बड़ लग रही है। पूर्ण विराम। कौशल्या गोयल की बातों को सुनकर अनिकेत गहरी सांस लेकर कहता है, गड़बड़ तो मुझे भी लग रही है, लेकिन भाई ने थोड़ी देर पहले मुझे कहा था कि वो मुझे कोई सरप्राइज देने वाले हैं, इनफैक्ट पूरे घर वालों को। शायद भाई का सरप्राइज यही हो कि हम सब सामने बाहर जाने वाले हैं। अगर भाई का सरप्राइज यही रहा तो मैं आपको पहले बता रहा हूँ, मैं उनके साथ कहीं नहीं जाने वाला हूँ। मुझे नंदनी बिल्कुल भी पसंद नहीं है, ना तो पहले थी पसंद, ना अब है और ना ही कभी पसंद आएगी। इसलिए वह अगर भाई के साथ रहेगी तो मैं भाई के साथ नहीं रहूँगा। पूर्ण विराम। ये कहकर अनिकेत मुंह बनाकर वहां से चला गया। शाम का समय, सभी लोग हॉल में बैठे हुए थे क्योंकि इस समय नंदिनी के लिए कपड़े के डिज़ाइन देखे जा रहे थे। हालांकि युवराज ने कहा था कि वह सब बाहर जाने वाले हैं, लेकिन उसमें भी काफ़ी समय था, इसीलिए गायत्री गोयल ने डिजाइनर को घर पर बुलाया था। युवराज भी नंदिनी के पास बैठा हुआ था, लेकिन उसकी नज़र बार बार दरवाजे की तरफ जा रही थी। ऐसा लग रहा था जैसे वह किसी का इंतजार कर रहा हो। कौशल्या गोयल और अनिकेत युवराज को ही नोटिस किए जा रहे थे। युवराज के चेहरे पर परेशानी देखकर अनिकेत कौशल्या गोयल से कहता है, भाई कुछ ज़्यादा ही अजीब बिहेव कर रहे हैं। वह बार बार दरवाजे की तरफ क्यों देख रहे हैं? उनके इस तरह से देखने पर लग रहा है जैसे वो किसी का इंतजार कर रहे हो। पूर्ण विराम। अनिकेत की बातों को सुनकर कौशल्या गोयल भी उसे देखकर कहती है, तुम बिल्कुल सही कह रहे हो, मुझे भी ऐसा ही लग रहा है, लेकिन हम यहाँ पर आधे घंटे से ज़्यादा बैठे हुए हैं और उस बीच में युवराज ने कई बार दरवाजे को देख लिया है। पूर्ण विराम। कौशल्या गोयल की बातों को सुनकर अनिकेत युवराज को दोबारा देखने लगा, लेकिन तभी अचानक से डोर बेल बजने की आवाज़ आई। हालांकि दरवाज़ा खुला हुआ था, जिस वजह से हॉल में मौजूद सभी लोगों की नज़र एक साथ दरवाजे के पास खड़ी सुहाना पर चली गई। सुहाना को गोयल मेंशन में देखकर कौशल्या गोयल और अनिकेत की तो आंखें हैरानी से बड़ी हो गई। वहीं युवराज के चेहरे पर खुशी साफ दिखाई दे रही थी, लेकिन बगल में नंदिनी होने के कारण उसने अपनी खुशी को दबा लिया। गायत्री गोयल भी यह सब देखकर हैरान थी। नंदनी की तो आंखें जैसे गुस्से से लाल हो चुकी थी। सुहाना अपने साथ अपना बैग भी लेकर आई थी, जिसमें उसके दो सूटकेस और एक छोटा सा पर्स रखा हुआ था। सुहाना के चेहरे पर मुस्कुराहट साफ दिखाई दे रही थी। इस समय मिसेज नहीं बल्कि मिस बनकर आई थी। सुहाना ने पेंट और क्रॉप टॉप पहन कर रखा था। वह मुस्कुराते हुए अपने बैग के साथ घर के अंदर आई। घर के अंदर आते ही सुहाना की नज़र सबसे पहले नंदिनी पर गई, जो युवराज के पास ही बैठी हुई थी। हालांकि युवराज और नंदिनी को साथ में देखकर सुहाना को अंदर ही अंदर गुस्सा भी आ रहा था, लेकिन वह अपने गुस्से को दबाते हुए चेहरे पर मुस्कुराहट रखकर उन सभी को देखते हुए कहती है, क्या हुआ मुझे देखकर आप लोगों के चेहरे से खुशी कैसे गायब हो गई? क्या आप लोगों को ये लग रहा है कि मैं यहाँ पर नंदिनी और युवराज की शादी तोड़ने आई हूँ? अगर आप लोगों को ऐसा लग रहा है तो आप लोग बिल्कुल गलत है, क्योंकि मैं तो यहाँ इन दोनों की शादी में शामिल होना चाहती हूँ। मैं खुशी खुशी इन दोनों की शादी करवाना चाहती हूँ। वो क्या है ना, मैंने सोचा जब मेरा पहला पति शादी कर ही रहा है तो क्यों ना मैं भी एक लड़के को ढूंढ कर शादी कर लूँ। पूर्ण विराम। सुहाना की बातों को सुनकर सभी लोगों की आंखें हैरानी से बड़ी हो चुकी थी। वहीं युवराज भी सुहाना की बातों का मतलब नहीं समझ रहा था, लेकिन नंदिनी वह कहाँ चुप रहने वाली थी। वह गुस्से में आगे जाकर कहती है, अगर तुम्हें शादी करने का इतना ही शौक है तो तुम यहाँ क्या करने आई हो? पूर्ण विराम। नंदिनी की बातों को सुनकर सुहाना मुस्कुराकर रहती है, अरे अरे नंदिनी, तुम होने वाली बहू हो इस घर की और ऐसे में तुम गुस्सा कर रही हो। अब मैं यहाँ नहीं आऊँगी तो कहाँ जाऊँगी? मेरा होने वाला पति भी तो यही रहता है। पूर्ण विराम। सुहाना की बातों को सुनकर सभी लोग कंफ्यूज हो चुके थे, क्योंकि सुहाना ने अभी अभी कहा कि वो युवराज और नंदिनी की शादी में शामिल होने आई है और ऐसे में सुहाना कह रही है कि उसका होने वाला पति भी इसी घर में रहता है। ये सब सोचकर नंदिनी वापस से गुस्से में कहती है, तुम्हारे कहने का मतलब क्या है? युवराज मेरा है, उसकी शादी मुझसे हो रही है तो तुम पहली दफ़ा में यहाँ से चली जाओ, वरना मैं धक्के मारकर तुम्हें यहाँ से निकाल दूंगी। पूर्ण विराम। नंदिनी की बातों को सुनकर सुहाना मुस्कुराते हुए कहती है, तुम अब मुझे घर से नहीं निकाल सकती हो, क्योंकि जिस तरह से तुम इस घर की बड़ी बहू बनने वाली हो, इस तरह से अब मैं इस घर की छोटी बहू बनूंगी। तुम्हें पता है मैं किसके बारे में बात कर रही हूँ। पूर्ण विराम। ये कहते हुए सुहाना ने मुस्कुराकर एक नज़र युवराज को देखा और फिर धीरे कदमों से चलकर अनिकेत के पास जाकर उसके बाजू में हाथ रखकर मुस्कुराते हुए सभी को देखने लगी। सुहाना की इस हरकत को देखकर सभी परिवार दंग रह चुके थे। यहाँ तक कि अनिकेत भी सुहाना की इस हरकत को देखकर हैरान था। उसे समझ नहीं आ रहा था कि सुहाना कर क्या रही है। युवराज की तो जैसे आंखें गुस्से से लाल हो रही थी। उसने गुस्से में अपनी मुट्ठी को बंद कर लिया था। उसे बिल्कुल भी उम्मीद नहीं थी कि सुहाना इस तरह से घर में आकर उसे भी सरप्राइज दे देगी। हालांकि युवराज भी जानता था कि सब कुछ नाटक के तौर पर हो रहा है, लेकिन सुहाना को अनिकेत के करीब देखना उसे बर्दाश्त नहीं हो रहा था। वहीं अनिकेत सुहाना की बातों को सुनकर उससे दूर होने वाला था, लेकिन तभी सुहाना उसका हाथ खींचते हुए धीरे से कहती है, दो मिनट तक आप हामी सर हिलाना। ऐसा समझ लीजिए कि इस समय आपकी भाभी आपसे मदद मांग रही है। पूर्ण विराम। सुहाना की बातों को सुनकर अनिकेत समझ चुका था उसकी भाभी ने जरूर कोई प्लान बनाया है, जिसके मुताबिक वो मुस्कुराते हुए सुहाना का हाथ पकड़ के कहता है, क्या तुम सच में चाहती हो कि अब हम भी शादी कर ले? पूर्ण विराम। अनिकेत की बातों को सुनकर सुहाना बच्चों की तरह मुस्कुरा कर कहती है, yes baby I can't wait. अब जब तुम्हारे बड़े भाई शादी कर रहे हैं तो क्यों ना उस मंडप पर हम दोनों भी कर ले। वैसे भी धोखा मिलने के बाद मुझे लगा था मुझे दोबारा प्यार नहीं होगा, लेकिन तुम जब मेरे करीब आकर मुझे समझा रहे थे तो मुझे ऐसा लगा कि मुझे अपनी ज़िंदगी में किसी को तो लाना चाहिए और देखो मेरा दिल तुम पर आ गया। अब तुम्हें अपनी फैमिली को समझना होगा क्योंकि मैं जानती हूँ हम दोनों के रिश्ते को लेकर सभी लोग हमारे खिलाफ हो जाएंगे, कोई भी हमारा साथ नहीं देगा, इसलिए अब मैं और ज़्यादा इंतजार नहीं करना चाहती हूँ। हमें तुमसे शादी करनी ही है। पूर्ण विराम। सुहाना की बातों को सुनकर अनिकेत की तो जैसे डर से हालात ही खराब हो रही थी क्योंकि उसकी नज़र बीच बीच में युवराज की नज़रों पर जा रही थी। युवराज के गुस्से को देखकर अनिकेत सुहाना के हाथों को कस के पकड़ चुका था। सुहाना भी यह महसूस कर पा रही थी कि किस तरह से अनिकेत डर रहा है। सुहाना अनिकेत के हाथ को अच्छे से पकड़कर धीरे से कहती है, देवर जी डरना बंद कीजिए वरना आपका ये डर मेरे सारे प्लान को फ्लॉप कर देगा और आप युवराज की फिक्र मत कीजिए, उसे भी इन सब के बारे में पहले से पता है, तो आप बेझिझक होकर मेरे प्लान में मेरा साथ दीजिए। पूर्ण विराम। सुहाना की बातों को सुनकर अब जाकर अनिकेत को याद आया कैसे युवराज ने कहा था कि सभी घर वालों को सरप्राइज मिलने वाला है। अब जाकर उसे एहसास हुआ कि उसके भाई ने ऐसा क्यों कहा था। ये सोचकर उसे कहीं ना कहीं शांति मिली। अब उसे युवराज से बिल्कुल भी डर नहीं लग रहा था, लेकिन उसे क्या पता था उसका भाई उन दोनों को साथ देखकर कितना जल रहा है। गायत्री गोयल जो अब तक चुप थी वह गुस्से में अनिकेत को देखते हुए कहती है, क्या ये लड़की सच कह रही है? अनिकेत तुम अपनी भाभी से प्यार करने लगे और तुमने हमें बताया भी नहीं। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई इसी लड़की से प्यार करने की जिसे हम इस घर में रखना भी नहीं चाहते हैं? तुम्हें अंदाजा भी है तुमने कितनी बड़ी गलती की है? जिस लड़की को हमने घर से निकालने के लिए इतना कुछ किया, उस लड़की को तुम अब घर लाना चाहते हो। पूर्ण विराम। गायत्री गोयल की बातों को सुनकर अनिकेत मुस्कुरा कर कहता है, लेकिन मॉम मैंने अपनी भाभी से प्यार थोड़ी ना किया। भाभी ने जब भाई को डाइवोर्स दे दिया तब जाकर मुझे सुहाना से प्यार हुआ, हालांकि प्यार तो मुझे पहले से था, बस मैं बता नहीं पा रहा था।
आप लोग कहते हैं ना मैं बहुत नादान हूँ, शायद इसलिए मुझे समझ नहीं थी। लेकिन जिस दिन भाई ने भाभी को डाइवोर्स दिया था उस दिन भाभी मेरे लिए सुहाना बन चुकी थी और जिस दिन भाई ने सुहाना को सगाई वाले दिन धोखा दिया था उस दिन हॉस्पिटल में मुझे एहसास हो चुका था और मैंने उन्हें कहा कि अब सुहाना की सारी जिम्मेदारी मैं लूँगा। आपको सुहाना पसंद हो या ना हो मुझे उससे कोई मतलब नहीं है। भाई ने कभी भी आपके खिलाफ जाकर सुहाना का साथ नहीं दिया, लेकिन मैं ऐसा बिल्कुल भी नहीं करूँगा। मुझे अगर सुहाना का साथ देने के लिए पूरे घर वालों के खिलाफ भी जाना पड़ेगा तो मैं वह भी करूँगा। इसलिए या तो अब आप हम दोनों की शादी करवाइए या फिर मैं इस घर को छोड़कर जा रहा हूँ, क्योंकि जहाँ मेरी सुहाना वहीं अब मैं रहूँगा। पूर्ण विराम। ये कहकर उसने कौशल्या गोयल को देखा जो गुस्से में उसे देख रही थी। कौशल्या गोयल को काफ़ी ज़्यादा गुस्सा आ चुका था क्योंकि उन्हें लग रहा था अनिकेत ने रिश्ते का मजाक बना दिया है। लेकिन जैसे ही कौशल्या गोयल गुस्से में अनिकेत की तरफ बढ़ने को हुई तभी अनिकेत ने धीरे से उन्हें देखकर आंख मारी। तभी कौशल्या गोयल के कदम वहीं रुक गए। कौशल्या गोयल अनिकेत का इशारा समझ चुकी थी, जिस वजह से वह धीरे कदम से चलकर अनिकेत के पास आए और फिर धीरे से कहने लगी, क्या ये नाटक है? पूर्ण विराम। कौशल्या गोयल की बातों को सुनकर अनिकेत के चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई। उसने धीरे से हाँ में सर हिलाया, जिसे देखकर कौशल्या गोयल गायत्री गोयल को देखते हुए कहती है, अनिकेत बिल्कुल सही कह रहा है। जब युवराज अपनी जिंदगी में खुश रहने के बारे में सोच सकता है तो अनिकेत और सुहाना क्यों नहीं? इसलिए मुझे इन दोनों के रिश्ते से कोई दिक्कत नहीं है। पूर्ण विराम। कौशल्या गोयल की बातों को सुनकर युवराज की तो जैसे आंखें हैरानी से बड़ी होती जा रही थी। युवराज को ऐसा लग रहा था जैसे उसके भाई को और उसके दादी को नाटक के बारे में पता नहीं है। युवराज को ऐसा लग रहा था जैसे वह दोनों सच में सुहाना को अपना बनाना चाहते हैं। युवराज ने गुस्से में सुहाना को देखा। वही सुहाना भी मुस्कुराते हुए युवराज को देख रही थी। वह युवराज को परेशान करना चाहती थी जिस तरह से युवराज ने उसे परेशान किया था। उसने सोचा कि यही मौका है युवराज से बदला लेने का, क्योंकि सुहाना अपना बदला लेना किसी के साथ नहीं छोड़ती है, चाहे वह उसका पति हो या फिर उसका दुश्मन। नंदनी यह सब देखकर बहुत ज़्यादा गुस्सा हो चुकी थी। वह नहीं चाहती थी कि सुहाना अब इसी घर में रहे। वो गुस्से में गायत्री गोयल के पास आकर उन्हें देखते हुए कहती है, आंटी आप गलती से भी इस लड़की को घर में रहने की परमिशन मत दीजिएगा। ये लड़की सिर्फ धोखा देना जानती है। जिस तरह से इसने युवराज को फंसाया था उसी तरह ये अब आपके छोटे बेटे अनिकेत को फंसा रही है। पूर्ण विराम। नंदनी की बातों को सुनकर गायत्री गोयल ने अपना हाथ उठाकर उसे चुप रहने का इशारा किया और फिर वह अनिकेत को देखकर कहने लगी, ठीक है, तुम्हें सुहाना से शादी करनी है न, हम तुम्हारी शादी सुहाना से करवा देंगे, लेकिन तुम्हें मुझसे वादा करना होगा, अगर किसी दिन इस लड़की ने तुम्हें धोखा दिया तो तुम्हें इसे डाइवोर्स देखकर धक्के मारकर घर से निकालना है, क्योंकि मैं जानती हूँ ये लड़की सिर्फ धोखा देना जानती है, कभी भी ये किसी को खुश नहीं देख सकती है। पहले मेरे बेटे का घर उजाड़ा और अब ये तुम्हारे साथ खेल रही है। पूर्ण विराम। अपनी माँ की बातों को सुनकर अनिकेत गहरी सांस लेकर कहता है, कौन किसके साथ खेल रहा है यह मुझसे बेहतर कोई नहीं जान सकता है। तो आप सुहाना के बारे में कुछ नहीं बोले तो बेहतर होगा, और आपने शर्त रखी है ना तो ठीक है, मैं आपको गारंटी देता हूँ सुहाना मुझे किसी और की तरह धोखा नहीं देगी। पूर्ण विराम। अनिकेत की बातों को सुनकर गायत्री गोयल ने गुस्से में मुट्ठी बंद कर ली। वही कौशल्या गोयल ये देखकर मुस्कुराकर कहती है, अब जब बच्चों ने अपना फैसला ले लिया है तो हम क्या ही कर सकते हैं। हम तो बस चाहते हैं कि हमारे बच्चे हमेशा खुश रहें। पूर्ण विराम। कौशल्या गोयल की बातों को सुनकर सुहाना अनिकेत को देखकर कहती है, वैसे अनु, अब जब दादी जी की परमिशन मिल ही गई है तो हमें बड़ों का आशीर्वाद ले लेना चाहिए। पूर्ण विराम। ये कहकर सुहाना ने अनिकेत के हाथों को खींच, जिसे देखकर अनिकेत सुहाना की बातों को मानकर चुपचाप कौशल्या गोयल के पैर को छूकर आशीर्वाद लेने लगा। कौशल्या गोयल हालांकि आशीर्वाद देना नहीं चाहती थी, लेकिन अनिकेत के कहने पर उन्होंने चुपचाप आशीर्वाद दे दिया। आशीर्वाद देने के बाद वह सुहाना को देखते हुए कहती है, सुहाना अब तुम यहाँ आ ही गई हो तो मैं चाहती हूँ तुम यहीं रहो और फिलहाल के लिए तुम अपने कमरे में जाकर आराम करो। अगर किसी चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी तो मुझे बता देना, क्योंकि अब इस घर में दो बहू आने वाली है और ऐसे में मैं किसी को भी परेशान नहीं होनी चाहिए। मेरे कहने का मतलब है मैं नहीं चाहती हूँ कि इस घर में रहकर उसे किसी भी चीज़ की परेशानी हो। पूर्ण विराम। ये कहकर कौशल्या गोयल ने मुस्कुराकर सुहाना को देखा, जिसे देखकर सुहाना अनिकेत का हाथ छोड़कर एक नज़र युवराज को देखकर चुपचाप वहां से चली गई। नंदिनी सुहाना को जाते हुए देख रही थी। सुहाना के जाते ही नंदिनी गुस्से में गायत्री गोयल से कहती है, आंटी, मैं आपको गारंटी के साथ कह सकती हूँ ये लड़की कोई ड्रामा करके यहाँ आई हुई है। जरूर इसे वापस युवराज से शादी करनी है, लेकिन मैं आपको पहले ही बता रही हूँ युवराज सिर्फ मेरा है, मैं उसे किसी और का होने नहीं दूंगी। पूर्ण विराम। नंदनी की बातों को सुनकर युवराज का तो जैसे गुस्सा और ज़्यादा बढ़ रहा था। एक तो सुहाना की वजह से उसे काफ़ी ज़्यादा जलन हो रही थी, ऊपर से नंदन आग में घी डालने वाला काम कर रही थी, जिस पर युवराज बिना किसी को कुछ बोले गुस्से में वहां से चला गया। वही गायत्री गोयल नंदनी की बातों को सुनकर गहरी सांस लेकर कहती है, शांत हो जाओ नंदिनी, मैं ऐसा होने नहीं दूंगी। अब अगर अनिकेत को सुहाना से शादी करना ही है तो यही सही, कम से कम वो युवराज से तो दूर है। और तुम फिक्र मत करो, मैं तुम्हारी शादी युवराज से ही करवाऊंगी, क्योंकि मैं जानती हूँ मैंने जो अपने बेटे के लिए बहू पसंद की है ना, वह लाखों में नहीं करोड़ों में एक है। वैसे तो मैं अपने दूसरे बेटे के लिए भी ऐसे ही कोई लड़की ढूंढना चाहती थी, पर मुझे क्या पता था वो इतनी बड़ी गलती करके सुहाना को ही अपनी पत्नी बनने के बारे में बात करेगा। पूर्ण विराम। ये कहकर गायत्री गोयल गुस्से में वहां से चली गई। अब तक नंदिनी भी गुस्से में वहां से जा चुकी थी। गायत्री गोयल के जाने के बाद नंदिनी वहां और ज़्यादा रुकना नहीं चाहती थी। उसे ऐसा लग रहा था जैसे अब उसका प्लान पूरी तरह से फ्लॉप हो रहा है। उसने जो जो सोच रखा था अब उसे सारी चीज़ बदलनी पड़ रही थी। इस समय हॉल में कौशल्या गोयल और अनिकेत के अलावा कोई नहीं था। कौशल्या गोयल अनिकेत के पास आकर उसके कान को खींचते हुए कहती है, यह मैं क्या देख रही हूँ अनिकेत, तुम अपनी भाभी से शादी करने के बारे में सोच भी कैसे सकते हो? हाँ मैं जानती हूँ युवराज ने जो किया वह बहुत गलत है, लेकिन उससे भी बड़ा गुनाह तुम करने जा रहे हो। आखिर तुमने मुझे रोका क्यों? तुम्हारी इशारों से तो मुझे ऐसा लगा था जैसे तुम्हारा दिमाग में कुछ चल रहा हो, लेकिन एक ही पल में तुम्हारा दिमाग चेंज कैसे हो गया? तो मुझे अब पूरी बात बताओ, आखिर चल क्या रहा है? पूर्ण विराम। कौशल्या गोयल की बातों को सुनकर अनिकेत गहरी सांस लेकर कहता है, दादी सच कहूँ तो मुझे भी नहीं पता है। जब भाभी ने मेरे पास आकर मेरा हाथ पकड़ा था तो मुझे भी बहुत अजीब लगा, और जब उन्होंने कहा कि वो मुझसे शादी करने वाली है तो मैं खुद भी हैरान हो गया। मुझे खुद भी नहीं पता कि आखिर उन्होंने ऐसा क्यों किया, लेकिन जैसे ही मैं उनसे पूछने वाला था तभी भाभी ने मेरा हाथ खींच कर कहा कि यह सब एक नाटक है जिसमें मुझे उनका साथ देना है।
वह पूरी बात हमें बाद में बताएगी, इसलिए मैं बस अपनी तरीके से उनका साथ दे रहा था। आपको पता है, जब मैं गुस्से में घर से बाहर जा रहा था तब भाई ने मुझे रोका था और उन्होंने कहा था कि वह मुझे कोई सरप्राइज देने वाले हैं। थोड़ी देर के लिए मुझे लगा कि नंदनी के साथ बाहर जाएंगे, इसलिए वह यही सरप्राइज देने वाले हैं। लेकिन भाभी के यहाँ आने के बाद मुझे पता चला कि भाई सुहाना भाभी के आने के सरप्राइज के बारे में बात कर रहे थे। लेकिन भाभी ने इतना बड़ा सरप्राइज दे दिया जिसकी मुझे बिल्कुल भी उम्मीद नहीं थी। पूर्ण विराम। अनिकेत की बातों को सुनकर कौशल्या गोयल हामी से कहती है, इसका मतलब सुहाना ने ये सब जानबूझकर किया है, लेकिन वह दोबारा घर क्यों आ गई? मेरा मतलब नंदनी युवराज की शादी होने वाली है, ये बात सब जानते हैं, और ऐसे में युवराज में नंदनी से शादी करने वाला है तो सुहाना का यहाँ आकर नाटक करना क्या बनता है। पूर्ण विराम। कौशल्या गोयल की बातों को सुनकर अनिकेत उन्हें देखकर कहता है, ये बात तो मुझे भी नहीं पता है, अब हमें रात का इंतजार करना होगा, क्योंकि जब सभी घर वाले सो जाएंगे तभी हम भाभी से मिलकर बात कर सकते हैं। शायद हो सकता है भाभी मॉम और नंदनी को कुछ बताना नहीं चाहती हो, इसलिए उन्होंने इशारों में ही हमें समझाया है। वह तो अच्छा है कि मैं बहुत टैलेंटेड हूँ, इसलिए भाभी के इशारे को समझ गया, वरना कोई और होता तो भाभी के सारे प्लान को फ्लॉप कर देता। पूर्ण विराम। अनिकेत की बातों को सुनकर कौशल्या गोयल उसकी पीठ पर मारते हुए कहती है, अगर तुम्हारी तारीफ हो गई हो तो पूरी तरह से पता करने की कोशिश करो आखिर यहाँ होने क्या वाला है, क्योंकि अब अगर मुझे पता नहीं चला तो मैं सबको बता दूंगी कि तुम सब एक ड्रामा कर रहे हो। याद रखना मैं भी तुम लोगों के टीम में हूँ, अगर तुम लोगों ने मुझे निकाल दिया ना तो मुझे भी तुम लोगों को सबक सिखाने बहुत अच्छे से आता है। पूर्ण विराम। ये कहकर कौशल्या गोयल गुस्से में वहां से चली गई। कौशल्या गोयल के जाते ही अनिकेत का मुंह बन गया, लेकिन वह भी इस समय बहुत कंफ्यूज था, उसे भी पता करना था कि सुहाना करने क्या वाली है। वह घड़ी में समय देखकर चुपचाप घर से बाहर निकल गया। वहीं इधर सुहाना मुस्कुराते हुए अपने कमरे में आ चुकी थी। हालांकि यह युवराज का कमरा नहीं था बल्कि सुहाना का खुद का कमरा था जिसमें सिर्फ वह रहती थी। अपने कमरे में आने के बाद सुहाना ने एक लंबी सांस ली, लेकिन इससे पहले कि वह आगे बढ़ती तभी उसे महसूस हुआ कि किसी ने दरवाज़ा बंद कर दिया है। उसके बावजूद भी सुहाना पीछे मुड़कर एक बार भी नहीं देखा, क्योंकि वह जानती थी इस समय कौन आ सकता है। वह बिना पीछे मुझे मुस्कुराते हुए कहती है, तो आखिर आप आ ही गए। पूर्ण विराम। सुहाना की बातों को सुनकर युवराज गुस्से में उसके पास आकर उसके बाजू को पकड़ के अपनी ओर खींचते हुए कहता है, हाँ तो और क्या करता? तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई नीचे इतना तमाशा करने की? तुम्हें पता भी है तुमने क्या किया है? तुम अनिकेत शादी करने के बारे में बात कर भी कैसे सकती हूँ? मैं मानता हूँ मैंने नंदनी से सगाई करके गलती की है, लेकिन तुम उसका बदला लेने के लिए मुझे इस तरह से जेलेस फील नहीं करवा सकती हो। तुम्हें अंदाजा नहीं है कि मुझे कितना गुस्सा आ रहा था जब अनिकेत के पास खड़े होकर उसके हाथों में हाथ मिलाई हुई थी। पूर्ण विराम। युवराज की बातों को सुनकर सुहाना मुस्कुरा कर कहती है, तो आपको समझ आ गया था कि मैं आपसे बदला ले रही हूँ। वो क्या है ना प्यारे पतिदेव, सुहाना किसी को भी नहीं छोड़ती है, चाहे वह उसका दुश्मन हो या फिर उसका पति। आपने तो नंदनी से सगाई कर ली है ना, तो मुझे बस आपको सबक सिखाना था ताकि आपको भी एहसास हो कि जब कोई अपना किसी और के पास जाता है तो कैसा लगता है। और वैसे भी यह सब सिर्फ नाटक है, मैं कोई अनिकेत से शादी नहीं करूंगी। मैंने उसे भाई के रूप में देखा है, वो तो सही समय पर अनिकेत ने सबको संभाल लिया था क्योंकि अनिकेत हमारे प्लान में बिल्कुल भी शामिल नहीं था। मैंने इशारों में ही उसे कहा कि यह सब बस एक नाटक है तो उसने मेरा साथ दिया। पूर्ण विराम। सुहाना की बातों को सुनकर युवराज अपनी आंखें छोटी करके कहता है, ओह रियली, अनिकेत ने तुम्हारा साथ दिया और अनिकेत हमारे टीम में है भी नहीं, तो फिर दादी कहाँ से आ गई? दादी को तुम दोनों की जोड़ी कैसे पसंद आ गई? पूर्ण विराम। युवराज की बातों को सुनकर सुहाना मुस्कुरा कर कहती है, अरे हाँ, ये तो मैंने सोचा ही नहीं। मैं भी हैरान हुई थी, दादी तो हमेशा कहती रहती है कि मैं और आप एक साथ बहुत अच्छे लगते हैं, लेकिन उन्होंने मुझे और अनिकेत को एक साथ देखकर आशीर्वाद कैसे दे दिया, जबकि उन्हें तो गुस्सा करना चाहिए था। पूर्ण विराम। सुहाना की बातों को सुनकर युवराज उसके दोनों बाजुओं को पकड़ के अपने तरफ अपने चेहरे के करीब करके कहता है, देखो सुहाना, तुम जो भी करो मैं तुम्हारे साथ रहूंगा, लेकिन प्लीज़ मेरे सामने या फिर मेरे ना होने पर भी किसी आदमी के करीब मत जाना, क्योंकि मैं तुम्हें किसी और के साथ नहीं देख सकता हूँ, चाहे वह मेरा भाई हो या फिर कोई और। अगर मैं अगली बार तुम्हें देख लिया तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। पूर्ण विराम। युवराज की बातों को सुनकर सुहाना की नज़र युवराज के होठों पर चली गई, जो काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव लग रहे थे, जिसे देखकर वह शैतानों की तरह मुस्कुराते हुए कहती है, अच्छा तो अगर मैं किसी लड़के के साथ रहूंगी तो आपको गुस्सा आएगा? ज़रा मैं भी तो देखूं आप गुस्से में क्या कर सकते हैं। बताइए, अगर मैं किसी और के साथ रहूंगी तो आप क्या करेंगे? आपसे बुरा कोई कैसे होगा? मतलब आपने कहा ना कि मुझसे बुरा कोई नहीं होगा, तो आप आखिर ऐसा क्या करेंगे कि आपसे बुरा कोई होगा भी नहीं? पूर्ण विराम। सुहाना के बातों को सुनकर युवराज को काफ़ी ज़्यादा गुस्सा आ रहा था। एक तो उसके दिमाग में अनिकेत और सुहाना के मिले हुए हाथ दिख रहे थे जो बार बार उसके नज़रों के सामने आ रहे थे।
इस बीच में युवराज का नज़र सुहाना के हिलते होठों पर गई, जो काफ़ी ज़्यादा प्यार नज़र आ रहे थे। युवराज ने शैतान भरी नज़रों से एक बार सुहाना को देखा, फिर तुरंत उसके होठों पर अपने होंठ रखकर पूरी शिद्दत के साथ किस करने लगा। युवराज काफ़ी ज़्यादा वाइल्ड होकर किस कर रहा था, हालाँकि पहले तो सुहाना हैरान हो चुकी थी, लेकिन दूसरे ही पल उसने युवराज के कंधों पर अपने दोनों हाथ फैलाए और उसकी किस में खोती चली गई। युवराज सुहाना के एक्शन पर बिल्कुल भी हैरान नहीं था। वह जानता था उसकी बीवी एक जंगली बिल्ली है जो हमेशा भूखी रहती है, ये सोचकर उसके चेहरे पर मुस्कुराहट भी आ गई। अब तक युवराज के दिमाग से अनिकेत और सुहाना की तस्वीर हट चुकी थी। उसे सुहाना के साथ काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा था। काफ़ी समय तक सुहाना और युवराज ने एक दूसरे को एक लंबा किस किया। जब युवराज को महसूस हुआ सुहाना को सांस लेने में तकलीफ हो रही है तो वो उससे दूर होने लगा, लेकिन सुहाना उसे छोड़ना ही नहीं चाहती थी, जिसे देखकर युवराज सुहाना को खुद से दूर करते हुए कहता है, तुम्हारी साँसें कंट्रोल में नहीं है और तुम मुझे किस करना चाहती हो। पूर्ण विराम। युवराज की बातों को सुनकर सुहाना मुंह बनाकर कहती हैं, मैं अपने पति को किस कर रही हूँ ना कि किसी प्राइम मिनिस्टर को, और वैसे भी हम काफ़ी लंबे समय के बाद एक दूसरे के साथ हैं और मैं इस समय किसी के भी बारे में नहीं सोचना चाहती हूँ। आप मेरे पास है, इस समय मुझे सिर्फ आप चाहिए। पूर्ण विराम। सुहाना की बातों को सुनकर युवराज उससे दूर होकर कहता है, ये कैसे बात कर रही हो? तुम भूल रही हो मेरी शादी होने वाली है और ऐसे में तुम चाहती हो कि मैं तुम्हारे पास रहूं। नहीं बाबा नहीं, अगर मैंने तुम्हारे साथ रातें गुजार ली तो मैं नंदनी को क्या जवाब दूंगा। पूर्ण विराम। युवराज की बातों को सुनकर सुहाना की आंखें छोटी हो गई। वह तुरंत युवराज के कॉलर को पकड़ के गुस्से में दांत पीसकर कहती हैं, यह मत भूलिए कि हमने पहले रातें गुजारी हैं। अगर मैं याद दिलाने बैठ जाऊंगी ना तो शायद शर्म के मारे आपकी भी नज़रें झुक जाएगी। और रही बात नंदनी की, आपकी नंदनी कोई दूध की धुली नहीं है। उसने एक लड़के के साथ नहीं कई लड़कों के साथ मुंह मारा है। आपने तो कम से कम सिर्फ मेरे साथ रातें गुजारी हैं, लेकिन हम नंदनी के बारे में सोच रहे हैं जो एक नहीं कई के साथ रातें गुजार चुकी है। तो फिलहाल के लिए हमारे बीच में से नंदनी को साइड कीजिए, क्योंकि इस समय सिर्फ आप मेरे बारे में सोचेंगे। अगर आपने मेरे अलावा किसी और का नाम लिया तो आप सोच भी नहीं सकते हैं मैं क्या कर बैठूंगी। पूर्ण विराम। सुहाना की बातों को सुनकर युवराज के चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई। वो अपनी वाली सुहाना को सामने देखकर बहुत ज़्यादा खुश हो रहा था। वह सुहाना के पास आया और फिर उसके दोनों गालों को खींचते हुए प्यार से कहा, तुम्हारी यही अदा तो मुझे बहुत पसंद है। जब तुम मेरे लिए बहुत ज़्यादा पजेसिव होती हो ना तो मुझे ऐसा लगता है जैसे मैंने पूरी दुनिया जीत ली है।
लेकिन अभी फिलहाल के लिए हमें अपना काम भी करना होगा। नंदनी इसी घर में है, ये हमें भूलना नहीं है। हो सकता है वह तुम्हारे पास रहने की कोशिश करेगी, ये जानने की कोशिश करेगी कि तुम्हारे दिमाग में चल क्या रहा है, क्योंकि मैं जानता हूँ इतनी जल्दी नंदनी को भी तुम्हारे ऊपर भरोसा नहीं हो रहा होगा। पूर्ण विराम। युवराज की बातों को सुनकर सुहाना बेड पर बैठते हुए कहती है, ये बात तो आपने बिल्कुल सही कही है, मुझे भी ऐसा ही लग रहा है नंदनी इतनी आसानी से चुप बैठने वाले में से नहीं है। वो जरूर अपने डैड को कॉल करके इन सब के बारे में बता रही होगी। अब मुझे ये जानना है कि आखिर नंदनी क्या करने वाली है। पूर्ण विराम। सुहाना की बातों को सुनकर युवराज घड़ी में समय देखते हुए कहता है, ठीक है तुम तब तक यहीं रहो। अनिकेत और दादी अगर तुम्हारे पास आएंगे तो तुम उन्हें सब कुछ बता देना। मैं फिलहाल के लिए अपने काम से बाहर जा रहा हूँ। पूर्ण विराम। ये कहकर युवराज मुस्कुराकर वहां से चला गया। इधर नंदनी गुस्से में अपने कमरे में इधर उधर घूमने जा रही थी। उसका फोन जो बेड पर रखा हुआ था वो काफ़ी समय से बज रहा था। जब नंदनी से रहा नहीं गया तो उसने गुस्से में फ़ोन उठाया। तभी फ़ोन के दूसरे तरफ से मिस्टर मेहरा गुस्से में चिल्लाते हुए कहते हैं, मैं तुम्हें इतने समय से कॉल कर रहा हूँ, तुम मेरा फ़ोन क्यों नहीं रिसीव कर रही हो? पूर्ण विराम। अपने पापा के गुस्से को देखकर नंदिनी ने अपने गुस्से को शांत किया और फिर गहरी सांस लेकर कहा, क्योंकि मैं पागल हो चुकी हूँ। मुझे लगा था कि हमारा काम बहुत जल्द खत्म हो जाएगा और फिर हम दोनों ही राज करेंगे, लेकिन उस बीच में ग्रहण बनाकर सुहाना वापस मेरी जिंदगी में आ चुकी है। पूर्ण विराम। नंदनी की बातों को सुनकर मिस्टर मेहरा हैरानी से कहते हैं, तुम्हारे कहने का मतलब क्या है? सुहाना वहाँ क्या कर रही है? वह तो घर छोड़कर चली गई थी ना। युवराज ने उसे धोखा दिया तो वह वापस कैसे आ सकती है? क्या वह इतनी बेशर्म है कि उसके बावजूद भी मुंह उठाकर चली आई? पूर्ण विराम। मिस्टर मेहरा की बातों को सुनकर नंदिनी उन्हें कहती है, नहीं पापा, वह युवराज के लिए यहाँ नहीं आई है, बल्कि उसने मेरे सारे प्लान को एक बार में नष्ट कर दिया। वह यहाँ पर अनिकेत से शादी करने आई है। उसने कहा है कि जिस मंडप पर युवराज और नंदनी की शादी होगी, इस मंडप पर वह अनिकेत से शादी करेगी। और ताजुब की बात यह है कि अनिकेत भी सुहाना को काफ़ी समय से पसंद करता था। उसने भी अपनी मां के खिलाफ जाकर सुहाना से शादी करने के बारे में डिसाइड किया। यहाँ तक कि कौशल्या गोयल जो इन सब दोस्तों के खिलाफ रहती है, उसने भी परमिशन दे दी। मैंने गायत्री गोयल को बहुत भड़काया, उसे कहा कि तुम इस शादी मत होने दो, लेकिन उन्होंने मेरी एक नहीं सुनी।
वह मेरी बातों में आ चुकी थी, पर अनिकेत की वजह से उनको अपना फैसला बदलना पड़ा। पूर्ण विराम। नंदनी की बातों को सुनकर मिस्टर मेहरा हैरानी से कहते हैं, ये तुम क्या कह रही हो? इतना सब कुछ हो गया और कौशल्या गोयल ने हाँ कह दिया। यहाँ जरूर कुछ गड़बड़ है, क्योंकि मैं जानता हूँ भाभी और देवर के रिश्ते के बीच में कौशल्या गोयल कांटों की तरह बैठी रहेगी और उसने अनिकेत सुहाना की शादी के लिए हाँ कह दिया। यह मुझे बहुत अजीब लग रहा है। तुम तो मुझे हमेशा कहती थी ना अनिकेत युवराज को भाई मानता है तो वही सुहाना को भाभी माँ मानता है, तो वह सुहाना से शादी कैसे कर सकता है? भला वह सुहाना से प्यार भी कैसे कर सकता है? क्या वह अपने भाई को पीठ पीछे धोखा दे रहा था? पूर्ण विराम। मिस्टर मेहरा की बातों को सुनकर नंदनी अपना सर पकड़ के कहती है, नहीं पापा, वह सुहाना से पहले से प्यार नहीं करता था, बल्कि जिस दिन युवराज ने सुहाना को धोखा दिया था तो उससे सुहाना की वैसे हालत देखी नहीं जा रही थी। उसको सुहाना पर दया आ गई। उसने सोचा कि उसके भाई ने तो जिम्मेदारी नहीं ली तो वह अब सुहाना की जिम्मेदारी लेगा, इसलिए वह सुहाना से शादी करेगा। अब मैं ये सोच रही हूँ कि सुहाना के होते हुए मैं अपना काम कैसे करूँगी, क्योंकि मुझे युवराज के सारे प्रॉपर्टी पेपर पर उसके सिग्नेचर करवाने हैं। अब तक तो सभी घर वाले के साइन हो चुके हैं, बस कौशल्या गोयल और युवराज बचा हुआ है। जब तक इन दोनों के साइन नहीं हो जाते हैं तब तक हमारा काम पूरा नहीं हो सकता है। पूर्ण विराम। नंदनी की बातों को सुनकर मिस्टर मेहरा कुछ देर चुप रहे। उसके बाद वह मुस्कुराते हुए कहने लगे, लगता है इस समय हमारी किस्मत बहुत अच्छी है, तभी तो हमें और ज़्यादा अमीर बनने का एक रास्ता दे दिया। अब जब हम युवराज की प्रॉपर्टी अपने नाम कर ही रहे हैं तो क्यों ना हम सुहाना की भी प्रॉपर्टी अपने नाम कर ले। अब जब सुहाना घर आ चुकी है तो जाहिर सी बात है वह अपने इम्पोर्टेंट पेपर भी साथ में लाई होगी, तो तुम अब मेरे भेजे हुए पेपर पर सुहाना की भी साइन करवाना। वह पेपर मैं तुम्हें कल तक भिजवा दूंगा, लेकिन याद रखना गलती से भी सुहाना को इन सब के बारे में पता नहीं चलना चाहिए। पूर्ण विराम। मिस्टर मेहरा की बातों को सुनकर नंदिनी हैरानी से कहती है, नहीं पापा, ये पॉसिबल नहीं है। सुहाना के सामने रहकर मैं चालाकी नहीं कर पाऊंगी। मेरे हर एक इशारे को वह समझ जाती है। अगर उसे एक बार पता चला कि मैंने उसके प्रॉपर्टी पेपर पर साइन करवाए हैं तो वह बहुत बड़ा बवाल खड़ा कर देगी या उससे पहले ही मुझे जान से मार देगी। जब वह अपनी माँ को नहीं छोड़ सकती है तो वह भला मुझे कैसे छोड़ेगी। इसलिए आप लालच में आकर और ज़्यादा तमाशा मत कीजिए। हमारा बस एक ही मकसद था युवराज को बर्बाद करने का, तो मुझे बस युवराज को बर्बाद करना है।
पूर्ण विराम। नंदिनी की बातों को सुनकर मिस्टर मेहरा गुस्से में कहते हैं, लेकिन अब मेरा मकसद है युवराज और सुहाना दोनों को बर्बाद करने का। युवराज को तो मैं आसानी से बर्बाद करूंगा, बस पेपर पर उसके सिग्नेचर चाहिए। लेकिन सुहाना की बर्बादी तुम सोच भी नहीं सकती हमारे लिए क्या होगा। युवराज से भी कई गुना ज़्यादा बड़ी है सुहाना की प्रॉपर्टी। सुहाना का बिजनेस बहुत ज़्यादा लंबा है, वो सिर्फ अपने शहर में नहीं बल्कि दूसरे देश में भी फेमस है। सोचो अगर उसकी सारी प्रॉपर्टी हमारे नाम हो जाएगी तो फिर हमारा कितना बड़ा नाम होगा। मेरे साथ साथ तुम भी फेमस होने लगोगी और फिर तुम अपने सारे सपना पूरा कर सकती हो। तुम सुहाना की जगह उसकी प्रॉपर्टी को ले सकती हूँ क्योंकि मैं चाहता हूँ कि मेरी बेटी खुशी खुशी हर सपने को पूरा करें। इसीलिए अब मैं तुम्हें सुहाना की कुर्सी पर देखना चाहता हूँ। पूर्ण विराम। मिस्टर मेहरा की बातों को सुनकर नंदनी गहरी सांस लेकर कहती है, वैसे तो ये बहुत बड़ा काम है क्योंकि यह काम पॉसिबल नहीं है, लेकिन फिर भी अब आपने कह दिया है तो मैं पूरी कोशिश करूंगी। लेकिन आप याद रखिएगा, पेपर भेजते समय गलती से भी कोई ऐसा काम मत कीजिएगा कि वह पेपर सुहाना के पास चला जाए। मुझे सुहाना से बचकर रहना होगा क्योंकि मैं जानती हूँ वह इतनी आसानी से युवराज को नहीं छोड़ेगी। भले ही वह अनिकेत से शादी करे लेकिन वो उसके बावजूद भी युवराज के पास रहने की पूरी कोशिश करेगी। पूर्ण विराम। नंदिनी की बातों को सुनकर मिस्टर मेहरा गहरी सांस लेकर कहते हैं, तुम्हारी सबसे बड़ी गलतफहमी यही है नंदिनी, वो अनिकेत से कोई शादी नहीं करेगी। वो बस तुम्हें और युवराज को अलग करने के लिए घर में आई हुई है। उसके पास कोई दूसरा रास्ता नहीं था इसलिए उसने अनिकेत का यूज़ किया है। इसीलिए अपने काम के साथ साथ युवराज पर भी ध्यान देना क्योंकि युवराज सुहाना से प्यार करता था और कहते हैं ना, हम जिससे प्यार करते हैं उसके पास एक न एक दिन चले ही जाते हैं, तो तुम्हें अब संभल कर रहना होगा। और हाँ, बार बार मुझे कॉल मत करना। अगर किसी इम्पोर्टेंट काम की वजह से तुम्हें मेरी ज़रूरत पड़ेगी तो सबसे पहले मुझे मैसेज करना। पूर्ण विराम। मिस्टर मेहरा की बातों को सुनकर और उनसे थोड़ी देर तक बात करने के बाद नंदनी ने फ़ोन रख दिया। फ़ोन रखने के बाद वह एक लंबी सांस लेकर कहती है, तो सुहाना तुम नंदनी मेहरा को सबक सिखाने आई हो। तुम्हें क्या मैं इतनी बड़ी बेवकूफ़ दिखती हूँ जो तुम्हारे जाल में फंस जाएगी? ना तो तुम्हें युवराज मिलेगा ना ही युवराज का प्रॉपर्टी, क्योंकि युवराज सिर्फ मेरा है। एक बार मेरा सपना पूरा हो जाए उसके बाद देखो कैसे युवराज को मैं अपने इशारों पर नचाती हूँ और फिर कैसे तुम्हें अपने जूती के नीचे रखती हूँ। बहुत शौक है ना तुम्हें उड़ने का, अपने साथियों के साथ घूमने का, उनके साथ प्लान बनाने का, तो मैं बस देखते जाओ कैसे कैसे तुम्हारे सारे सपने टूटकर बिखर जाएंगे।
पूर्ण विराम। ये कहने के बाद नंदनी चुपचाप कमरे से बाहर निकल गई। नंदनी के चेहरे की मुस्कुराहट बता रही थी कि अपने पापा से बात करने के बाद उसके दिमाग में कितना कुछ चल रहा है।